प्रिय छात्रों नमस्कार, आपके अपनी YouTube channel AK4 ACADEMY में आपका स्वागत है। तो छात्रों आज हम बात करेंगे प्रश्न बैंक के सॉल्यूशन के बारे में। जी हाँ दोस्तों, आपने सही सुना, क्लास इलेवेंथ के क्लास इलेवेंथ का विषय सब्जेक्ट हिंदी अभिव्यक्ति और माध्यम टॉपिक पर प्रश्न बैंक का full solution के बारे में बात करेंगे, जो कि टोटल इससे दस नंबर के प्रश्न बनेंगे। एक नंबर के दो प्रश्न आएंगे और दो नंबर के चार प्रश्न और चार नंबर का एक प्रश्न, जो कि दस नंबर ही very very most important question है। तो इसके बारे में आज हम डिटेल से बात करेंगे। तो अगर हम अगर हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको समय पर न्यू वीडियो नोटिफिकेशन सबसे पहले मिले। चलिए स्टार्ट करते हैं। अभिव्यक्ति और माध्यम, जो कि सही विकल्प दिया हुआ है, संचार शब्द की उत्पत्ति हुई है तो चर्च धातु से हुई है और जनसंचार का सबसे लोकप्रिय प्रभावशील माध्यम है, तो इसका आंसर नहीं मिला हुआ है। और ऑल इंडिया रेडियो स्थापना कब हुई, इसका भी आंसर नहीं मिला हुआ है। इसी तरह आप स्क्रीनशॉट फटाफट कर लीजिए, इनका आंसर नहीं मिला है। क्वेश्चन आंसर का मैं आंसर आपको प्रोवाइड करा रहा हूँ, जो कि दो अंक के प्रश्न है, जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहे हैं। तो ये प्रश्न है, Question Bank मैंने पहले ही प्रोवाइड करा चुका हूँ। अब आंसर की बात करते हैं। इन क्वेश्चनों बैंकों का स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर लीजिए अगर Question Bank आपके पास नहीं है तो। ये रहा पूरा के पूरे Question Bank, जो कि अभिव्यक्ति एवं अभिव्यक्ति एवं और माध्यम का है। अब आंसर की बात करते हैं। तो दोस्तों ये रहा आंसर आपके स्क्रीन पर। दोस्तों आप प्रश्न मिलान कर लीजिए। मौखिक एवं अमौखिक संचार किसे कहते हैं, ये प्रश्न का उत्तर है। जब हाथ जोड़कर तथा मुख से प्रणाम बोलकर बड़ों का सम्मान करते हैं तो उससे अमौखिक या फिर मौखिक संचार होता है। यह हो गया मौखिक संचार का आंसर। आपके पास Question Bank होगा, आप इसको स्क्रीनशॉट करके रखे हो या नोटबुक में तैयार करके रखे हो तो आप स्क्रीनशॉट इनका फटाफट लेते जाइए। इसी तरह देखते हैं समाचार का अर्थ। हर सूचना एवं हर घटना समाचार नहीं होती। समाचार माध्यम कुछ लोगों के लिए नहीं बल्कि अपने हजारों लाखों पाठकों, श्रोताओं और दर्शकों के लिए काम करते हैं। अतः समाचार के रूप में उन घटनाओं, मुद्दे, समस्याओं को चुनते हैं जिन्हें हम जानने से अधिक से अधिक लोगों की रुचि होती है, जिनका अधिक से अधिक जीवन में प्रभाव पड़ता है। तो आप इसका स्क्रीनशॉट फटाफट कर लीजिए। और एक बात बता दें कि आल विषय आल सब्जेक्ट के full solution Question Bank के डलने लगातार वीडियो अपलोड होने शुरू हो गए हैं, तो आप विजिट कर सकते हैं हमारे चैनल पर जाकर पूरे के पूरे आंसर की आपको स्वच्छ एवं सरल राइटिंग में मिल जाएगी।
अब अगला प्रश्न देख लेते हैं जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है, पत्रकारिता क्या है। पत्रकारिता का अर्थ पूछा हुआ है तो अर्थ एवं क्या है वही हो गए आंसर। तो आप इसका स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर सकते हैं। समाचार संगठनों के काम करने वाले पत्रकार देश दुनिया में घटने वाले घटनाओं की सूचना और समस्याओं का समाचार रूप में परिवर्तित करके पाठक तक पहुंचाते हैं। प्रतिदिन सूचनाओं का संकलन करते हैं, उन्हें समाचार के प्रारूप ढालकर प्रस्तुत करते हैं। इस पूरी प्रक्रिया को पत्रकारिता कहते हैं। इसका स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर सकते हैं। इसी तरह शब्दकोश क्या है, ये बहुत ही वेरी से वेरी मोस्ट इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है जो कि हर वर्ष पेपर में पूछा जाता है। शब्दकोश क्या है, तो शब्द आखिर है क्या? पढ़ते पढ़ते अचानक पाठक रुक जाता है, कारण शब्द का अर्थ ना समझ पाना। अर्थ समझने के लिए शब्दकोश का सहारा लिया जाता है। यह शब्दकोश है क्या? शब्दकोश शब्दों का खजाना है। यह एक भाषा भाली भाषा भाषी समुदाय के प्रयुक्त होने वाले शब्दों को संचित किया जाता है। साथ ही शब्दों की व्युत्पत्ति, स्रोत, लिंग, शब्द रूप, विभिन्न संदर्भ अर्थों बारे में जानकारी दी जाती है। शब्दों को जब मनुष्य समुद्र की स्वीकृति मिल जाती है तो उसे शब्दकोश में लिखा जाता है। शब्दकोश कई लाख शब्द जिन्हें योजनाबद्ध खंडों के उपखंडों में जोड़ा जाता है। फिर उसी के नीचे प्रश्न दिया हुआ है, नीचे दिए गए शब्दों को शब्दकोशीय क्रम में लिखिए। इतने शब्द दिए हुए हैं और उत्तर ए दिया हुआ है। आप इसका स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर सकते हैं, जो कि वेरी से वेरी मोस्ट इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन है। पेपर में फंसने की पूरी के पूरे संभावनाएँ हैं। तो यह वीडियो अपने दोस्तों को भी ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप विजिट कर सकते हैं। टेलीग्राम पर जाकर ज्वाइन हो लीजिए, आपको पूरे के पीडी पूरे के पूरे पीडीएफ प्रोवाइड करा दिए जाएँगे। संपादन का अर्थ स्पष्ट करते हुए संपादन के सिद्धांतों को स्पष्ट कीजिए। संपादन का अर्थ दिया हुआ है, जो पाठनीय संपादन निम्नलिखित सिद्धांत दिया हुआ है। सिद्धांत दिए हुए हैं, आप ये सिद्धांत के थोड़ी थोड़ी वर्णन भी दिए हुए हैं, आप इनका स्क्रीनशॉट फटाफट कर लीजिए। पहला है निष्पक्षता, पहला है निष्पक्षता, दूसरा है तथ्यों की शुद्धता, ये हो गया दूसरा। इसी तरह तीसरा देख लेते हैं वस्तु पारक वस्तु परकता, और चौथा रहा जो कि आपके स्क्रीन पर शो हो रहा है, चौथा संतुलन। इसका भी थोड़ी से थोड़ी डिटेल दिए गए हैं, तो आप इनका स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर सकते हैं। इसी तरह हम पांचवा देख लेते हैं, सूत्र है, जो कि पांचवा आपकी स्क्रीन पर दिया हुआ है, सूत्र यहाँ से यहाँ तक, तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर सकते हैं। पूरे के पूरे पेपर सौ परसेंट यहीं से बनने की संभावना है। और माध्यमिक शिक्षा मंडल ने एक न्यूज निकाला था, उसमें भी बोला गया था कि प्रश्न बैंक से इस वर्ष पूरे के पूरे आंसर बनने, क्वेश्चन पे क्वेश्चन बनने की संभावना है। अगला प्रश्न है हमारा जो कि प्रश्न क्रमबद्ध में नहीं दिए गए हैं, आगे पीछे हैं, तो आप क्वेश्चन से मिलाकर आंसर लिख सकते हैं। डायरी की परिभाषा, डायरी नितांत निजी नितांत निजी स्तर पर घटित घटनाओं और तत्संबंधी वैदिक भावनात्मकताओं, प्रतिक्रियाओं तथा लेखा जोखा है, जिसे हम किसी और किसी के लिए स्वयं अपने लिए शब्दबद्ध करते हैं। डायरी सार्वजनिक नहीं होती, शुद्ध लेखन होती है। तो ये रहा पूरा डायरी की डायरी परिभाषा। तो आप इसका भी स्क्रीनशॉट आप फटाफट कर सकते हैं। और एक बात बता दें कि ऑल सब्जेक्ट के Question Bank के सोल्यूशन डालने शुरू हो गए हैं, तो आप अगर ना देखे हो तो हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं। और अगर इसके पीडीएफ चाहिए तो लिंक डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का आप ज्वाइन कर सकते हैं। अगला प्रश्न है, जनसंचार की प्रमुख विशेषताएं लिखिए। जी हाँ दोस्तों, ये भी वेरी से वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जो कि पेपर की दृष्टि से अति महत्वपूर्ण प्रश्न है। जनसंचार में फीडबैक तुरंत प्राप्त नहीं होता। जनसंचार जनसंचार में संचारक और प्राप्तकर्ता के बीच सीधा संबंध नहीं होता। इसमें अनेक द्वारपाल होते हैं जो कि प्रकाशित सामग्रियां नियंत्रित करते हैं। प्रकाशित एवं प्रसारित संदेशों के प्रकृति सार्वजनिक होती है। ये रहा जनसंचार की प्रमुख विशेषताएं, जो कि वेरी से वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आप इसका स्क्रीनशॉट फटाफट कर सकते हैं। इसी तरह हमारा अगला प्रश्न रहा, जो कि श्वास वृत्त बायोडाटा लेखन से संबंधित प्रश्न है, उसका परिचय दिया हुआ है। आप इसके स्क्रीनशॉट कर सकते हैं। अर्थ पूछा हुआ है, आप परिचय परिभाषा लिख सकते हैं। ये रहा कुछ उसी के आंसर, जो कि आप स्क्रीनशॉट फटाफट कर लीजिए। पूरे के पूरे अभिव्यक्ति एवं माध्यम के पूरे पूरे प्रश्नों का उत्तर दिया हुआ है, जो कि क्रमबद्ध में नहीं दिया हुआ है। ये रहा वेरी से वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। समृद्ध के कौन कौन से बिंदुओं को शामिल किया जाता है, उनकी प्रवृत्ति का क्या प्रभाव पड़ता है, उदाहरण सहित स्पष्ट कीजिए। ये रहा आपके स्क्रीन पर। स्ववृत्त सूचना एक अनुसूचित प्रभाव है। प्रभाव व्यक्ति परिचय से प्रारंभ शैक्षणिक योग्यता, अनुभव, उपलब्धियां, कार्यविधियां। आप इसके स्क्रीनशॉट फटाफट कर लीजिए। पूरे के पूरे क्वेश्चन का आंसर दिया हुआ है, जो कि हंड्रेड परसेंट श्योर है कि पेपर यहीं से बनेंगे पूरे के पूरे। इसमें चार पांच प्रश्न दिए हुए हैं, एक एक प्रश्न जरूर से जरूर पूछा जाएगा। ये रहा संदर्भ और ग्रंथ की परिभाषा। संदर्भ और ग्रंथ वाला प्रश्न है, उसका आंसर रहा आपके स्क्रीन पर, जिसका आप स्क्रीनशॉट फटाफट कर सकते हैं। जो रहा वेरी से वेरी मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। इसी तरह अगला प्रश्न देखते हैं, जो कि अगला प्रश्न में दिया हुआ है। कहीं पास ऐसा प्रश्न है जिसमें चरित्र कोर्स, साहित्य कोर्स और संदर्भ ग्रंथ तीनों दिए हुए हैं। आप इनका स्क्रीनशॉट फटाफट कर ले कर लीजिए। पहले चरित्र कोर्स का कर लीजिए। विचारकों, साहित्यकारों, वैज्ञानिकों आदि संक्षिप्त उपलब्धियां दी जाती है, जिसे व्यक्ति कोश भी कहते हैं। ये रहा साहित्य कोश की परिभाषा।
साहित्य कोश में संबंधित विद्यार्थियों की जानकारी जिनकी निर्देशांता में दी होती है उसे साहित्य कोश कहा जाता है। ये रहा उसी में संदर्भ ग्रंथ पूछा गया है जो कि आपकी स्क्रीन पर शो हो रहा है, संदर्भ ग्रंथ की परिभाषा। आप इनका स्क्रीनशॉट फटाफट कर सकते हैं। अगर इसकी पीडीएफ फाइल चाहिए, अगर इसकी पीडीएफ फाइल चाहिए तो टेलीग्राम को ज्वाइन कर लीजिए। टेलीग्राम में जाकर आप सर्च करिए AK4 ACADEMY एकेडमी, आप वहां जाकर ज्वाइन हो लीजिए। आपको फ्री में पीडीएफ फाइल प्रोवाइड की जाएगी, कोई भी शुल्क नहीं दी, नहीं लिया जाएगा। और अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे ऑल सब्जेक्ट के वीडियो नोटिफिकेशन इसी तरह प्राप्त होते रहे। और अपने दोस्तों को भी यह वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए। और इतने मेहनत करता हूं दोस्तों आपके लिए, तो एक तो लाइक कर ही दीजिए। जितने स्टूडेंट वीडियो देखते हैं लाइक ज़रूर से ज़रूर कर दीजिए और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन का बटन प्रेस कर लीजिए, जिससे आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले आपको ही मिले। और टेलीग्राम ज़रूर से ज़रूर ज्वाइन करो, जिससे आपको आम सूचना जल्द ही प्रोवाइड कराई जाती है। दोस्तों मिलते हैं नए टॉपिक के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।